अगर आप भी पंजाब घूमने का मन बना रहेगे तो आपको इस वीडियो में मिले का भरपूर इंफोमेशन पंजाब आकर आप कहा घूमने जा सकते हैं कौन से शेहर में क्या है ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में डीटेल में मिलेगे तो हमारे साथ बने रहे हैं लास्ट तक इस वीडियो में और हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लीजे बेल आएकों दबाना विलकुल मन्दूर अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कामेंट करें और शेयर करें अगर आप हमें फीस्बुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारा पीड सबसे पहले लाइक करें चल्ड़ आगे बढ़ते हैं पंजाब टूरिस्ट प्लेस के लिए काफी जादा फीमस हैं अगर आप भी यहां घूमने का प्लान कर रहे हैं तो चल्ये आपको कुछ बिल्दरीन ओक्षिंस बता लेते हैं ताकि आप घूमने का पूरा का पूरा मज़ा ले सकें सबसे पहले जानते हैं अमरित्सर शेह के बारे अमरित्सर में हर मिंदर साहय पुरुद्वारा यानि की मशुर स्वर्ण मंदिर जहां हर साल लागो टूरिस्स पहुँश रहे हैं इसके लावा आपको यहाँ जिल्यावाला बाग, बागा बॉल्वर्ट और कई पुराने मंदिर पे देखने को मिलेंगे शॉपिंग के लिए अमरित्सर काफी फेमस हैं यहां के एक हॉल बाजार में आपको एक से बढ़कर एक पारफरी कपड़े मिल जाएंगे तो एक बार अमदिर सर्थ जरूर घूमने आईएं अगला देस्टिनेशन आपको हो सकता है चंडीगर चंडीगर एक बहुत लिए फेमस टूरिस प्लेस हैं यहां तो आप घूमने जा ही सकते हैं अब काजगाटी, रोजगादन, फन सिटी और रॉप गादन जैसे काई प्लेसेज हैं जहां घूम आ जा सकता है सुखना लेक में तो बोटिंग का भी मजाली आ जा सकता है तो आप एक बार चंडी करें, जरूर घूमने जाएं शीश महल, क्या आप जानते हैं कि पंजाब का शीश महल काफी जादा मशुरू है पंजाब अपने इसी पुराने महल के लिए काफी जादा जाना जाता है यहां के तेरे मेरे महल और भव्य मंदिर पंजाब का मान बढ़ाते देने हैं तो आपको यहां भी जल्म रहा चाहिए अग्ला रे स्टेशन हो सकता है आपका जारंदर ट्राफलिंग के लिए जारंदर शेहर भी काफी बेस्ट माला गया है जिसका जिसकी खुबसूरती देखते बनती है देवी ताला मंदिर, वंडर्नाग, तेंबाग और या फिर सेंट मैरी कैफेड्रल चर्च निद्पाल, इमान नासिर मस्जिद या फिर रंगीला पंजाब हवेडी ऐसे कई जगें आपको यहां पर मिलेंगी जहां आप भूमने जा सकते हैं, मज़ा उठा सकते हैं, लोगोटा सकते हैं अगला डेस्टिनेशन हो सकता है, आनदपूर साहिब आनदपूर साहिब में मशूर गरू द्वारी के दर्शिन के लिए आप ज़ा सकते हैं और और आनन्दपुर साहिब का जो विरासते खाल साहिब वहाँ भी आप घूमने जा सकते हैं, अपनी फैमिली के साथ जा सकते हैं, बच्चों के साथ जा सकते हैं नेक्स्ट डेस्टिनेशन है लुधियाना अगर आप पंजाब घूमने के लिए तैयार है, अगर आपकी प्लाइन पूरी हो गई है तो आपको एक बार लुधियाना शहर को जाना ही चाहिए जहां घूमने के लिए हवायदा रस्रेंट के अलावा नोधी पोर्ट, रूरल हेरिटेज, म्यूजियम और टाइगर जूप, पंजाब इंट्री कल्चिर पी इंवस्टी के अलावा बव्व महाराजा, रंजीत सिंग बॉल म्यूजियम जा सकते हैं इसके लावा यहां आपको फिल्लॉर पान, नेहरो रोज गार्डन के साथ ही डियर पान जैसे तूरिस प्लेस घूमने को मिल सकता है, नेक्स डेस्टिनेशन पर गौर करते हैं जो आपका नेक्स डेस्टिनेशन हो सकता है वो है भटेंडा, अगर आप पंजाब की हिस्ट्री से काफी जादा प्रभावित हैं, काफी जादा आप उसको जानते, जानना चाहते हैं तो भटेंडा घूमना आपके लिए परफिक्ट ऑप्शन हो सकता है जहां पर जाकर आप भटेंडा फोर्ट, किला मुबारत के अलावा रोज गार्डन घूम सकते हैं इसके अलावा वह पर आप भटेंडा लेक में गोटिंग का मजा भी ले सकते हैं तीर ताला, जूप, लखी जंगल, जूलोजुकल पार्क तो भूमने के लिए बेस्ट ऑप्शन होगा आपके लिए इसके रावा चेतन पार्ट जैसी जगहें भी आप यहां आकर भूम सकते हैं तो यहां पर आपको भरपूर ऑप्शन मिलेके भूमने के लिए अगला जो आपका डेस्नेशन हो सकता है, जिसके आप प्लाइनिंग कर सकते हैं वो जगह रोपड हो सकते हैं रोपड में आप आनभपूर साहिब भूम ही हैं इसके साथ साथ चमकपूर साहिब गुरुद्वारे के दर्शन के लिए भी आप चले जाएं रोपर, वेट लैंग भी काफी जादा फेमस जे गहे घुपने के लिए बटिंडा गुरुद्वार साहिब और पुराना शिव मंदिर आप वहां जाकर भी दर्शन कर सकते हैं शिव जी हैं अब नेस्ट डेस्टिनेशन के बाब करते हैं नेस्ट डेस्टिनेशन जो हो सकता है आपका जिसके लिए प्लानिंग कर सकते हैं वो है कपूर थला में आप एक साथ मंदिर के भी दर्शन कर सकते हैं गुरुद्वारा भी जा सकते हैं मजजद भी जा सकते हैं आप एक साथ कर जो कपूर सकते हैं यहाँ पर घुरुद्वारा ही ही मशबूर हे बिलकुल. चशाम जाते हैं मुरिश मlrिश्च घूम सकते हैं, पंज मंदिर भी जा सकते हैं जर्जीत क्लब्स मृ जा सकते हैं जहाँ अप बहां के वहां के लुफ आपने साथ खुद के साथ बग्त विता सकते हैं अगर आप पठानकोट गूमने गए हैं तो मुर्तिश्वर मंदिर भूमाय वहां दर्शंकर आएं आशापूर्णी मंदिर चले जाएं इसके अलावा कदगर मंदिर और पुराना काली माता का मंदिर जरूर दर्शंकर रहें साथ ही यहां देखने के लिए आपको नूरपूर किला, रंजीज सागरबान, हाइड्रोलिकल रिसूर्च स्टेशन और शाहपूर्णी किला भी मिलेगा तो एक बार पठानकोट गूम कर आ रहे हैं अब जो कुंक्लूसर निकलता है वो यह कि पूरा पंजाब भूम करा सकते हैं वहां के आग और हवा को आप मिलसूस कर सकते हैं तो एक बार आप पंजाब भूमने की प्लानिक जरूर करें वहां के टूरिस पे प्लेसेज को आप जरूर एक्स्प्लोर करें हमारा ये वीडियो यही तर आप हमार साथ पने लेहें